और यहाँ पे वो नेड़ वाला बंदा यार रोने बैड़ गया होगा मैं मजाग भी नहीं कर रहा हूँ तो भाई लोग कैसे हूँ तो यार वेलकम दी बैग बैग दी वेलकम और स्वागत या आपका एक बिराण न्यूप गलत सीन से भरे पड़े भब जित हूँ वाईल की वीडियो में और यार इसमें तुम्हारा भाई नेड को चकमा दे देता है मतलब नेड और मेरे गलत पंग कहना मतलब यहां पर फिलार जोर जा रखें और नेड का तो पता ने यार बैग तक नहीं है यहां पर मेरे पास लेकिन यार जो भी है उसी को उठाके मैं आगे रस कर रहा हूँ एक आद बॉट में पेली चुका हूँ अब बंदे पिलने की बारिया चुकी है अब ये भाई हमारे बिल्कुल मुख के सामने सूटगन लेके आ जाते हैं खेर मैं साइड में जाता हूँ बिल्कुल उजी चिपकाता हूँ अब बाकी बंदों की बारि अब यहां पे ये हर एक बंदे यार सूटगन लेके आ रहे हैं कोई एस बार अके लेके गुसरा है कोई वो डबल बैरल खेर जो भी हो इनका बस एक ही बंदा बाकी होता है जिसके फुटी स्टैप आगे से आ रहे हैं मुझे अब पहले में लोगों पे गुस्सा हुआ करता था यार कि कोई जोर्ज क्यों नहीं आ रहा है हाना जोर्ज नो वो खाली बढ़ा रहता था अभी पता चला है मुझे जहां तक पता चला है यार लूट कम हो गई है मतलब पहले ऐसा होता था यार एक कंटेनर में उत्रो पूरे परिवार के लिए गने होती थी ठीक है अब यहां पे पूरा जोर्ज भी लूटोगे ना फिर भी नंगे रह जाओगे जैसे इन बंदों कोई देख लो मतलब सोडगन सूडगन लेके आ रहे थे खेर जोबियों यहां पे सब को पेल दिया जोर्ज खाली हो चुका है और मुझे नहीं पता क्यूं पबजी वाले गेम खराब करने पे लगे पड़े हैं क्या जो रती लूट कम करने की यार बंदे आते ही नहीं है अब अब देखो मुझे 100% नहीं पता लूट कम हुई है कि नहीं लेकिन मैंने बहुत सारे मैचेस खेल चुके हैं लेकिन यार लूट बिल्कुल भी नी मिलती और बंदे तो पूछो ही मत तो मुझे लगता है यह हुआ यार लूट कम हो गई तो कौन आगा नियत ता ठिलने के लिए खेर जो भी ओ जोर्ज खाली हो चुका होता है हना एक इसकोड आई होती है उन सब की पेटी बना देते हैं और जारे होते है रूचो की पहाड़ी की तरफ इस बार मैं बोलता है बगगी है तो पहाड़ी पे नहीं जाएंगे नीचे ही चलते सीधा और आगे गूलियां भी चल ली होती है तो करना क्या था मैं भी नीचे पे ले लेता हूं और बंदे देख लेते हैं हमें अब यहां पे मुझे ऐसा लग रहा था यार यह बंदा सिर्फ और सिर्फ हमारी लिए रुका था हना बिल्कुल जहां पे मैं गाड़ी लेने जा रहा हूं वहीं पे भाई सामने खड़े होते हैं और मेरे ख्याल से सप्रेस यूंपी चलाते हैं और तुम्हारे भाई पे सिर्फ लेवल एक का हेलमेट है हाना एक गोली लगते है यार हेल्थ की ऐसी तैसी हो जाती है अच्छा हुआ सिर्फ एक सस्ती गन युएमपी थी सोचो यहां पे बैरल बुरा लेके हमोती यार क्या ही हलो होता मेरा खेर जो भी हो यहां पे मैं इस भाई को भी लूट लेता हूं और आगे दमा के गोलिया चल लिया है हाना मतलब जोर्ज कोई नहीं है लेकिन रोजहुक बंदे भर भर क्या रखें तो करना क्या था मैं अपनी एमफोर निकालता हूं और वहां पे देखने लगता हूं जहां पे गोलिया चल लिय होती है अब यहां पर मैं शायद एक बंदे की किल चोरी करता हूं उसके बाद एक बंदा नोम भी हो जाते तो मैं बोलता हूं जल्दी से रस कर दो हरा गाड़ी मैं बैठता हूं धैड़ पैड निकलनी की तैयारी अब देखो यहां पर मैंने बग्गी क्यों उठाई क्योंकि मेरे दिमाग में इस टाइम यह थैयार की बग्गी छूटी है अराम से निकालूंगा लेकिन अराम का पता नहीं भाईया ठोक ठाक के निकाली औ जो भी हो यहां तक मैं पहुँच जाता हूं आगे बंदा नोग करके रखा है और जहां तक मुझे पता यहां पे दो सकॉड की पहले सई भाईट भीडरी थी तो मैं भी आ जातों किल चूरी करने और यहां पे आके मोहल सांग टैप हो जाता है तो जहां तक मुझे लग रहा है एक सुकाट ठिल चुकी है और जो भी बचे कुछे बंदे यार उनी से काम चलाना पड़ेगा हमें अब यहां पे एक बंदा अंदर नोक हो चुका है लेकिन हमें कंदू भी नहीं पता कि यार बंदे कितने हैं यहां पे असल में और यहां पे मुझे एक फ्री की किल भी मिल जाती है ठीक है नजाने किसने उसे नोक किया था लेकिन यार पेटी मेंने बनाई और एक बोट भी है नीचे और यह बोट लोग भी तब ही आएंगे यार जब दिक्कते चल लिएंगी हाना यहां घर के उपर तीन-तीन बंदे बैठे पड़े हैं और बोट नीचे से बैरल पठका रहा है और इसी के साथ यह आकरी स्कॉर्ड भी ठिल जाती है हाना भले मैं यार सबको नहीं पेल पाया सारी स्कॉर्ड को लेकिन किल मैंने लगबग एक ही बात कर ली यूएंपे वाले बंदे को पेला उस गर्राच के बगल में उसके बाद बोट की किल चुराई बंदों के किल चुराई ठीक है यार अपना हो चुका है अपना काम यहाँ पे कम से कम 14 किल तो ही मतलब यार जोर्ज उतर के तो सिर्फ दिली डूटता है आजकल खैर इससे पहले कि मैं आगे जाऊं और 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 भी जादा गलत सीन हो हम धैड़ पैड़ बात कर लेते हैं हमारे सपॉंसर की तो यार इस एप या फिर वेबसाइट का नाम है एक एक्स बैट जिसकी मदद से आप कई सारे गेम्स क्रिकेट फुटबाल वालीवाल बास्केट बाल पे बैट लगा सकते हो और अपनी प्रेडिक्शन स्किल्स के तुरू पैसे अन कर सकते हो साथी साथ इसमें आपको 100% बोनस मिलेगा अगर आप मेरा प्रोबो कोड यूज करते हो जो की कमेंट सेक्शन में दिया गया होगा और इसमें गेम्स भी होते कई सारे मिनी गेम्स भी होते तो हाँ यार आप वो खेल के भी पैसे अन कर सकते हो तो हाँ भाई लोग यार अगर आपको इस चीज का सोक है तो आप इसे जरूर ट्राय करो ट्राय करके देखो यार क्या पता मज़ा टैप आ जाए इसके लिंक कमेंट सेक्षियों में होगी बिल्कुल टोप में और उसके बाद मैं डिरॉप के पास जा रहा हूँ हाना क्यूंकि यार ढंकी गने चाहिए महेंगी गने चालानी है मुझे भी और बाकी बंदों को भी चा चला है बंदे पहले से ही पहुच रखे मेरे ख्याल से यह लोग यहीं पर उत्रे होंगे और हम पर गूलिया चला रहें दबाके लेकिन तुमारा भाई धीट है तो मैं बोलता हूँ डिरॉप गया भाड में पहले इनकी पेटिया बनाओ तो देखो मैं पीछे पे गाड़ी कुछता हूँ कि यार क्या नसें यह ऐसे कौन गाड़ी रोकता है उपन में हाना दिमाग में यह चलना है कि यार नहीं कवर में जाना चाहिए लेकिन यार धीट हूँ तो नेट डूट करने की कुशिस कर रहा हूँ जिससे कद्दू कुछ निउखरने वाला लेकिन मैं फिर भी करता हूँ अब यह गाड़ी साइड में भगते देख यार मुझे हुसा जाता है क्यूंकि यहाँ पे ओपन में सब हमारी पेटी बनाएंगे तो हम गाड़ी लेके भगते हैं पहले और यहाँ आते आते जैसे तैसे एक बन्दे को पेलता हूँ मतलब डेमेज देख रहो यार बन्दों ने चलती गाड़ी में अच्छे से लपेट लिया अब देखो अगर यह थोड़ी बहंगी वाली जीप होती तो इतना डेमेज नहीं होता लेकिन यह है खुली जीप बिल लेकिन यार नौक नहीं कर सका लेकिन वो बंदा रिवाइव देने भगेगा तो यार पकड़ने की कुशिस करेंगे और मैं तो कद्दू भी नहीं पकड़ पाता किसी को लेकिन यार हमारे भाई को पीछे से कोई पकड़ लेता है हरा नौक नौक करके छोड़ दिया बिल्कुल पीछे भी बंदे हैं और यह जहां तक मुझे लगता है दूसरी सो कोड़ के बंदे हैं और यहां पर रिवाइज देने से पहले मैं समोक में अजस कर देता हूँ हना बंदा फुल चोड में गाड़ी ला रहा है वो भाई कोई इज़त ही नहीं है यार हम यहां बैठे पड़े हैं नई भाई बंदा गाड़ी घुमाए जा रहा है मैंने बोले यार ऐसे काम नहीं चलेगा भाई समोक में गुचते हैं लेकिन किस्मत काम कर जाती यार दुक़्े लग जाते हैं और समोक में अजस हो जाता है और यार जहां तक मुझे लग रहा है वो लोग अब भगनी की बहुत दुख होता है मुझे, खास कर तब अपनी गाड़ी फूटती है, तो मैं बोलता हूँ यार कोई दिक्कत नहीं है, एक बार समोक मैं जस्किया दुबारा भी कर लेंगे, लेकिन मैं बहुत बहुत गलत होता हूँ, मतलब तुक्के हर बार नहीं लगते। और मेरा समोक मैं जस्क करने का सपना चूर चूर हो जाता है, पहली बार हो गया था मुझे लगा ठीक यार ये लोग बैठेंगे, मैं बैठते ही पीटी बना दूँगा गाड़ी में, लेकिन यार जब तक मैं गोली चलाना शुरू भी करता हूँ, वो लोग गायब हो चुके ह होते हैं, खैर उत्रे में ही ये पीचे से दूसरी टीम के बन्दे गाड़ी लेकि आते हैं, और इनकी यहीं पे पेटी बन जाती है, और हाँ भाई लोग, तुम्हारा भाई डेली रिहो टीवी में सट्रीम वगयरा करता है, और वहाँ पे डेली गलसीन होते हैं, और देखो अभी आने वाले साथ दिन के अंदर पोको का giveaway खतम होने वाला है तो हाँ यार आप पे अभी भी मौका है पोको जीतने का तो वहाँ पे फॉलो करना मत भूलना और अगर आपको खुद को सौख है सट्रीम करने का तो आप रिहू टीवी पे करेंगे और पोको जीतने का भी मौका है खैर उसे के साथ मैं मिल्टी रेरी के तरफ आगया हूँ क्योंकि जोनी धरी बन रहा है और ये बेचारा बंदा वहाँ पे किसी की पेटी लूट रहा था हरा मतलब भाई मस्त लूट रहोंगे कि भाया ये सकोप नहीं मैं ये वहला उठाऊंगा उत्रे में ही मैं पीछे आता हूँ लेटा हूँ और बिल्कुल सस्ता सप्रे दे के सिधा पेटी बना देता हूँ अब देखो वहाँ पे फ़र चल ली हूती है गूलिया दबा के चल ली हूती है तो हम ना जाए ऐसा कैसे हो सकता है तो मैं भी आता हूँ गाड़ी लेके ठोक देता हूँ यहाँ पे और यार तयार हो जाओ क्योंकि यहाँ पे ना तुमारा भाई पहली बार नेड के साथ गलाच सीन कर देगा मतलब हमेशा नेड मेरे साथ गलाच सीन करता है लेकिन इस बार नहीं यार देखो मज़े लो इस चीज के और यहाँ पे वो नेड़ वाला बंदा यार रोने बैड़ गया होगा मैं मजाग भी नहीं कर रहा मतलब भाई बिल्कुल खुस होगा कि यार देखो दर्वाजा खुला पड़ा है मैंने नेड़ खीच दिया है मैं बहुत महेंगे नेड़ करता हूँ आज तो फाड़ के ही मानूँगा तो भाई नेड़ करते हैं नेड़ मुग के सामने पहुंचने वाला होता है मेरे और मैं दर्वाजा बंद कर देता हूँ और देखो ये जो हरकत मैंने नेड़ के साथ की है न नेड़ माफ नहीं करने वाला मुझे अब से मुझे नहीं लगता मेरा एक भी नेड़ फेटेगा एक भी तो यहाँ पर मैं एका नेड़ करता हूँ और मजाले जो एक फढ़ जाए मतलब जब मैंने ये बत्तमी जी नेड़ के साथ की न मतलब मुझे सामने दर्वाजा पटक दिया नेड़ के मैं समाझ गया था अपसे मेरे नेड़ फटेंगी नहीं बिल्कुल भी क्यार यहाँ पर इन दोनों को देखो आगे दो साब बने बैठे हैं जान तक मुझे पता है क्योंकि एक बंदा नौक वा था और किल के नाम पर मुझे कद्दू कुछ नहीं मिला है तो मैं इधर उधर भटकता हूँ दोनों की पेटी बनानी की कोशिश में लेकिन यार नहीं हो पता और हाँ भैलोग यार ये सस्ते नेड़ से बचने के लिए लाइक के बटन को पेला मत भूलने यार बिल्कुल ठोक के नीला टैप कर दो बिल्कुल नीला कर दो अब देखो जो मैंने करा वहाँ पे बिल्कुल टीपी पी लेना वहाँ पे ये पता होते हुए भी कि सामने बंदे वो ढीटता होती है तो देखो यार अगर आपके सामने दरवाजे नहीं है तो वो ढीटता मत करना क्योंकि कई बार नेट भट जाते हैं अब उनका एक बंदा मैं दुबारा नौक कर चुका हूँ और रिवाई वो कद्दू भी नहीं हुआ है तो मैं बोलता हूँ यार इस बार तो रस करके ही माने गया हम तो मैं गाड़ी निकालता हूँ जाता हूँ दूसरे बंदे की पेटी बनाने के लिए इतने ही कोई और अब यहां नजाने कितने बंदे बैठे पड़े हैं मैं गाड़ी लेके जाता हूँ बोलता हूँ कि यार साइट से पेलेंगे फ्लैंक मारके पेलेंगे हना मेरा फ्लैंक फ्लैंक ही रह जाता है वो बंदा कहीं और भगता है और उसकी पेटी कोई और बना देता है खेर जार करूँगा उस बंदे के इस गाड़ी में आने का क्योंकि यार वो बंदा साब बन के बैठा था जहां पे भी बैठा था और अब जोन जाना है तो भाई गाड़ी पे जरूर आएंगे बिल्कुल आएंगे और जो मुझे लगी रा था वही हो जाता है यहां पे मतलब यार डेड़ आईक्यू दिमाग कभी कभी काम कर जाता है खेर जो भी हो इस बंदे को मैं अंधा लूटता हूँ और देखो जब यहां पे लड़ाई चल ली थी तब मैंने एक चीज देखी थी वो यह है कि किसी एक बंदे पे AWM पड़ी है हाना देखो जोन बहुत चोटा हो चुका है इस जोन पे अगर आप पंगे ले रहे हो लूट रहे हो बाहर तो दिक्कत हो सकती है कभी भी पेटी बन सकती है आपकी लेकिन तुमारा भाई क्या है डेट बिलकुल हाना मतलब सारी लूट यहां पे मैं क्या करता हूँ इस बंदे पे आगे वाली पेटी पे AWM पड़ी होती है तो देखो जोन बहुत डेमेज दे रहा है और जोन पूरा जब चुझाएगा दूसरे जोन को डेमेज और भी बड़ेगा लेकिन तुमारा भाई इतना धीट है कि यार पूरी गोली सब मौत का टक्कर होगा अभी तो यहां पे मैं रुकाओं बिल्कुल फटके चार हो रखे क्योंकि कोई भी कहीं से भी मार सकता है लेकिन यार रुकना तो पड़ेगा कहीं न कहीं और देखो हम यहां पे रुके हैं और आगे वाली पहाड़ी में फाइट दबा के चली है हना तो मैं बोलता हूं यार ऐसे 21 किलो रखे हैं कैसे काम चलेगा 21 किल में तो मैं गाड़ी उठाता हूं और निकल पड़ता हूं उन बंदों की पिटी बनाने हना इससे पहले वो आ और ये बात मैं विश्वास नहीं कर पा रहा था कि यार वो बंदा बचके निकल गया मेरे मूँ के सामने से बंदा ओपर में भग रहा है इतना सस्ता सप्रे दिया मैंने कि यार बंदा है नहीं ठीला मतलब मेरे ख्याल से 10 HP बाकी होगी बंदे की लेकिन यार जब किसमत में किल नहीं लिखी होती तो कद्दू भी नहीं मिलती किल हाना तो मैं सोसता हूँ यार देखो AWM भी उठाई है AWM से फटके पहलता हूँ बहले किसी को ना पहल पाऊं लेकिन यार गोली बरबात तो करनी पड़ेगी नहीं तो AWM गाली देगे यार उठाई है चलाना तो पूली ख्यार आगे बंदे आपस मैं लड़ी रहें पर मैं जा नहीं सकता क्योंकि कितने बंदे कहां साप बने हमें कद्दू भी नहीं पता और अखिरकर मुझे एक साप की मुंडी दिखती है तो मैं निकालता हूँ अपनी AWM को अब यहां पे यार मैं गुसे में आ जाता हूँ मुझे लगता है यार जिस बंदे को मैंने AWM का फटका पेला उसे पेल दिया किसी और ने हना तो मैं धेड़ पेड़ गाड़ी लाता हूँ देखता हूँ कि यार सीन क्या चलना है लेकिन बाद में पता चलता है नहीं यार म दो लोग ठिल चुके और एक ही बंदा बाकी है और ये वाला नोग बंदा बहुत चालाख होता है मतलब यार ये रिवाइव होने के लिए कहीं पे भी नहीं जाता भाई यहीं बैठे होते हैं जिसके वज़ज़ से यार आखरी बंदा किधर है हमें पता नहीं चल पाता ले लेकिन देरे देरे वो भी पता लगाएंगे और ये आवाद सुनके मैं बहुत डर जाता हूं हरा मतलब यार अभी नेड को धुका दिया है नेड की मुग के सामने से बच के आयो मैं दरवाजा पेला यार नेड अब आखिर में जाके बदला ले ले तो धुक बहुत होगा तो जिस हिसाब से समोग वगेरा हो रहा होता है यार बंदा आगे ही नीचे कहीं पर बैठा है और फुटी स्टेब भी आना चालू करते हैं तो करना क्या है यार हम लोग ठीपी पी ले रहे और वो बंदा पूरी जोस में पूरी जान लगा के उपर पेरस करता है तो एमफूर चलाने का टाइम आ चुका है अब यह वाला मैच जीत के मैं खुश बहुत होता हूं लेकिन देखो आपको भी पता है मुझे भी पता है आगे वाले मैचेज में गलत सीन जरूर होंगे अना मतलब यार नेड से पंगा लिया है हलवा नहीं चला है यहां पर नेड बदला जर देखो वाँ पे मैं हील कर रहा था शायद मुझे पता था अगर मैं भगने की कोशिस करूँगा मैं कद्दू भी नहीं बचूँगा हाना और नेड यार नेड और अपना पहले ही से गलत सीने तो मैं भग भी जाओंगा तो भी मैं ठील जाओंगा तो मैं करता हूं दे लेटे पड़े थे खैर आज के वीडियो में इतना ही भाइलो ग्यार बहुत बहुत सुक्रिया वीडियो देखने के लिए जाते जाते एक एक एक्स बैट को चैपकरना मत भूलना उसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी बिल्कुल टोप में और अगर आप यहां पे नए झाल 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 झाल